जय श्री हरि। बंधुओं, पितृपक्ष चल रहा है, आश्विन मास कृष्ण पक्ष, यही पितृपक्ष कहलाता है। पूर्व में जो भाद्रपद मास गया है उसकी पूर्णिमा भी पितृपक्ष में आती है एक प्रकार से। तो पितृपक्ष पूर्णिमा से लेके अमावस्या तक का रहता है। तो इसमें हमें अपने पितरों के लिए बहुत कुछ करना होता है। तो आइए पितरों से संबंधित कुछ बात बताते हैं। लोग सोचते हैं कि आ, कुछ लोग मजाक भी बनाते हैं कि यहाँ से पिंड वहाँ कैसे पहुँच जाता है। तो गोत्र के माध्यम से पिंड पहुँच जाता है, ये बात तो सर्वप्रचलित है। अब इसे कोई वैज्ञानिक रूप से तो सिद्ध करके बता नहीं सकता कि यहाँ से वहाँ कैसे पहुँच जाता है। जैसे जैसे कर्मों का आप नहीं बता सकते ना किसी को कि कौन से कर्म करने से, जैसे आप कर्मों का किसी को नहीं बता सकते कि ये कर्म करेंगे तो वहाँ पहुँच जाएंगे, ऐसे बता सकते हैं आप किसी को? नहीं बता सकते। तो जैसे आप ये नहीं बता सकते कि इस कर्म के कारण इसका ये परिणाम हुआ है, इस कर्म के कारण इसके साथ ऐसा हुआ है, इसने वैसा किया था, बुरे कर्म किए तो बुरा परिणाम मिला, जैसे इसे वैज्ञानिक रूप से नहीं सिद्ध कर सकते, इसी प्रकार इस बात को भी सिद्ध नहीं कर सकते, लेकिन अनुभव कर सकते हो। कैसे? पितरों को पूर्ण रूप से प्रसन्न करोगे ना तो आपको भी पूर्ण रूप से वो प्रसन्न करेंगे और कुछ ना कुछ धन धान्य आदि एक प्रकार से सब कुछ प्रदान करेंगे। इस पर भी एक चलचित्र बनाया जा सकता है। अभी वर्तमान में अभी आज का विषय ये लेते हैं हम कि ऐसे पितरों को हम प्रदान करते हैं जो कुछ भी, फिर वो हमें प्रदान करते हैं। अब पितरों को मान लो खाली वही पितर नहीं होते जो पितृलोक में वास करते हैं, या खाली वही पितर नहीं होते जो उच्च लोकों को चले गए हैं। पितर वो भी हैं जो मरने के बाद नरक जाते हैं, स्वर्ग जाते हैं, मरने के बाद विभिन्न योनियों में जन्म लेते हैं, कीट पतंग आदि हो गए हैं। कीट पतंग आदि में क्या, मच्छर, मक्खी, बिच्छू, केकड़ा, इस प्रकार के जीव हो गए हैं, दीमक, गिंडार, और पशु पक्षी जो हो गए हैं, गेंडा, शेर, चीता, हाथी, गाय, बैल, बकरी, और जो पक्षी हो गए हैं, कौआ, चिड़िया, कबूतर, तोता, मैना आदि, अथवा उनको भी इसमें गिना गया है जिन्होंने चांडाल आदि योनियों में जन्म लिया है। तो आइए यहाँ बताया गया है कि उन उनको कैसे कैसे आ, हम हमारे माध्यम से उनको कैसे भोजन मिलता है, कैसे उनको पिंड पहुंचता है। यहाँ तो पिंड कहेंगे, वहाँ कहेंगे भोजन कैसे प्राप्त होता है, जलन कैसे प्राप्त होता है। आइए बताते हैं आपको शास्त्र के माध्यम से। तो ये हमारे सम्मुख उप-, उपस्थित है मार्कंडेय महापुराण और मार्कंडेय महापुराण के 28वें अध्याय में, मार्कंडेय महापुराण के 28वें अध्याय में ये बताया गया है कि किस किस पितर को कैसे कैसे भोजन प्राप्त होता है। आइए बताते हैं आपको शास्त्र के माध्यम से। छठे श्लोक से प्रारंभ करते हैं। स्वर्गवासी पूर्व पुरुषगण और नरकवासी अपरा सब पुरुष और जो तिर्यक योनिगत और भूतादि में स्थित हुए हैं, यजमान जिस जिस प्रकार विधान अनुसार श्राद्ध करके उनकी तृप्ति साधन करें, हे वत्स उसका वर्णन करती हूँ, सुनो। थोड़ी कठिन भाषा है, बता देता हूँ कि जो स्वर्ग में चले गए हमारे पूर्व पुरुष, हमारे पितृगण, हमारे दादा परदादा अथवा उनके दादा परदादा, जो कोई भी, और जो नरक में चले गए हैं वो सारे, और जो तिर्यक योनियों में गए हैं, जो भी निम्न निकृष्ट योनियाँ हैं, जो मैंने अभी नाम गिनाए थे, जो भी कुत्ता गधा बिल्ली सूअर कीट पतंग पशु पक्षी आदि योनियों में चले गए हैं, और जो जहाँ कहीं भी चले गए हैं, तो यजमान जो है यानी हम जिस जिस प्रकार जैसे भी विधान करके श्राद्ध करके उनकी तृप्ति साधन करें, उसका वर्णन करती हूँ, सुनो। तो बता रहे हैं, मनुष्य पृथ्वी तल में अन्न बिखेरते हैं, उससे पिशाच योनि प्राप्त पुरुषों की तृप्ति होती है। तो जो पिशाच बन गए हमारे पितर, पृथ्वी तल में अन्न के कण जो हम बिखेरते हैं वो उन्हें प्राप्त होते हैं। हे पुत्र, स्नान के वस्त्र से निचोड़ा जो जल पृथ्वी में गिरता है उससे वृक्ष योनि प्राप्त पुरुषों की तृप्ति होती है। ठीक, स्नान करके आप वस्त्र निचोड़ते हैं तो पृथ्वी में जो गिरता है उससे वृक्ष योनि की प्राप्त, वृक्ष योनि को प्राप्त होता है। वंश में जिन्होंने देवत्व लाभ किया है, जो देवता बन गए हमारे पितर, गात्र से जो जल की बूंदें पृथ्वी में गिरती हैं उनसे वह तृप्त होते हैं। अब गात्र क्या, अर्थात शरीर से, तो शरीर से जो जल की बूंदें पृथ्वी में गिरती हैं उनसे वह तृप्त होते हैं। इसलिए बंधुओं ऐसा भी कहा गया है शास्त्र में कि अपने शरीर स्नान करने के पश्चात शरीर पहुंचना ही नहीं चाहिए। घर पर भी स्नान करने पर शरीर नहीं पहुंचना चाहिए और बाहर भी नहीं पहुंचना चाहिए। तो उससे क्या होता है, पहुंच लेते हैं तो फिर उनको देवत्व जिन्होंने प्राप्त कर लिया होता है उन्हें पूर्ण रूप से वो नहीं मिल पाता। जितना हमने पहुंच लिया होता है उसके अतिरिक्त जो रह गया होता है वही उन्हें प्राप्त हो पाता है। तो इसलिए देवत्व जिन्होंने प्राप्त कर लिया होता है ऐसे पुरुषों की, ऐसे हमारे पितरों की तृप्ति के लिए गीला शरीर ही छोड़ देना चाहिए, उसी पर वस्त्र धारण कर लेने चाहिए और जो बूंदें गिरेंगी वो उन देवताओं की होती हैं। पिंड उठाने के समय जो अन्न पृथ्वी में गिरता है, तिर्यक योनिगत पूर्व पुरुषगण उससे तृप्त होते हैं।
पिंड आप उठाते समय थोड़ा बहुत जो नीचे गिर जाता है, उससे जो ये निम्न योनिगत जो पितृगण होते हैं हमारे, वो तृप्त होते हैं। जिन पुरुषों ने क्रिया के योग्य होकर भी असंस्कृत अवस्था और बाल्य वयस में दग्ध होकर जीवन परित्याग किया है, विकीर्ण अन्न और बुहारे जल को भोजन करने से वह तृप्त होते हैं। और जो पुरुष हैं जो क्रिया के योग्य होकर भी असंस्कृत अवस्था, अर्थात ऐसे श्रेष्ठ पुरुष थे आपके कुल में कि जो अच्छे संस्कार, अच्छी उनकी अंतिम संस्कार अच्छे भली प्रकार से किया जाना चाहिए था, पर नहीं किया गया। और बाल्य अवस्था में जो जलकर जीवन का परित्याग जिन्होंने कर दिया है, ऐसे लोग विकीर्ण अन्न, अन्न से और बुहारे जल को भोजन करने से वो तृप्त होते हैं। ब्राह्मण भोजन करने के पश्चात आचमन के समय जो जल फेंक देते हैं और उनके चरण धोने के समय जो जल पृथ्वी में गिरता है, अन्यान्य सब उसको ही पान करके तृप्त होते हैं। अब यहाँ बात है कि पहले तो ब्राह्मण भोजन करने के पश्चात आचमन कर कौन रहा है, कितने लोग कर रहे हैं, फिर ब्राह्मणों के चरण धो कौन रहा है, तो इन सब से अन्य जो बचे हुए पितर हैं उनकी तृप्ति होती है। अब लेकिन आप लोग तो करते नहीं, ना करवाते, जो ब्राह्मण को भोजन करवाते नहीं, जब ब्राह्मण भोजन करता नहीं तो वो आचमन करेगा कहाँ से? और जो ब्राह्मण स्वयं भी ब्राह्मण है, जो स्वयं आचमन नहीं करते भोजन के उपरांत, तो उनके भी पितर कहाँ से तृप्त होंगे? क्योंकि भोजन के उपरांत आचमन करके जो जल हाथ धोकर फेंक देते हैं वो कहाँ से प्राप्त होगा? हे वत्स, जो पिशाचत्व को प्राप्त हुए हैं तथा जो कृमि कीटपने को प्राप्त हुए हैं, जो यजमान उन ब्राह्मणों के निमित्त पवित्र व अपवित्र जल छोड़ता है, उस जल से वे योन्यंतर को प्राप्त हुए। अच्छा, यहाँ बात यह है कि जो कीट पतंग बन गए हैं हमारे पितर, या जो पिशाच बन गए हैं, ऊपर बता दिया था कि अन्न, धरती के अन्न पृथ्वी पर बिखेर दो तो पिशाच योनि वालों को मिल जाता है, कीट पतंग वालों को भी मिल जाती हैं, मिल जाता है जैसे भी मिलता है। लेकिन अगर उन्हें उस योनि से मुक्ति दिलानी हो तो पवित्र जल उनके उद्देश्य से छोड़ा करे। ऐसा भी कहा गया पवित्र व अपवित्र, अर्थात आवश्यक नहीं है कि आप गंगा जल ही छोड़ें, वैसा जल भी छोड़ देंगे तो वे योन्यंतर को प्राप्त हो जाएंगे, अर्थात उस योनि से छुटकारा प्राप्त करके अगली योनि में चले जाएंगे। तो जल्दी जल्दी उनकी योनियाँ बदलेंगी।
अच्छी प्रकार श्राद्ध करने से सम्यक प्रकार तृप्त होते हैं। और भली प्रकार, जितना भली प्रकार आप उनके उद्देश्य से श्राद्ध करोगे वो उतनी भली प्रकार योनियों को, अलग अलग योनियों को प्राप्त होते रहेंगे, उत्तरोत्तर बढ़ते रहेंगे आगे। तो ये तो आप लोगों को सोचना है कि जब श्राद्ध करते हैं, पिंडदान आदि करते हैं, तो उन उनके उद्देश्य से किया करें। और जो कोई भी आपसे इच्छा रखता है पिंड जल अन्न प्राप्त करने की, आपके पितरों अथवा अन्य कोई भी रखता हो, तो उनके उद्देश्य से करते हैं तो वो आगे अच्छे लोगों को फिर अच्छी योनियों को प्राप्त होते रहते हैं। जो मनुष्य अन्याय के द्वारा उपार्जित किए धन से श्राद्ध करता है, चांडाल और पुलकस आदि योनिगत पितर उसके द्वारा तृप्त होते हैं। अच्छा, अब ये कोई अनिवार्य नहीं है कि इसलिए आप वैसा धन कमाओ, अन्याय के द्वारा उपार्जित धन करो। ये तो बात यहाँ कही गई है कि अन्याय से जो उपार्जित होता है ना धन, वो चांडाल और पुलकस आदि योनिगत पितर उसके द्वारा तृप्त हो जाते हैं। हो जाता है कई बार, कभी कभार हमें ज्ञान नहीं भी होता तो ऐसे हमें तो वो अन्याय से हम उपार्जित कर लेते हैं धन, तो ऐसे इस प्रकार के धन से उन लोगों की तृप्ति हो जाती है। हे वत्स, इस प्रकार से बांधवगण श्राद्धानुष्ठान पूर्वक जो जलबिंदु और अन्न प्रदान करते हैं, उससे उनके अनेक पितृपुरुषों की तृप्ति होती है। इस प्रकार भक्तिमान होकर शाक द्वारा भी यथाविधि श्राद्ध करना चाहिए, सब्जी के द्वारा भी करना चाहिए, सब्जी आदि मतलब अन्य अन्य पदार्थों द्वारा भी करना चाहिए और अच्छी प्राप्ति होगी। श्राद्ध का अनुष्ठान करने से उसके वंश में हुए किसी को भी अवसन्न होना नहीं पड़ता। श्राद्ध जब आप करेंगे तो आपके वंश में किसी को भी फिर विषाद नहीं होगा, उसे तृप्ति मिलेगी। हे वत्स, सब मैं श्राद्ध का नित्य नैमित्तिक काल वर्णन करती हूँ। तो इसके पश्चात फिर आगे की वार्ता चलिए। तो ये था बंधुओं कि आपके कौन कौन से पितर हैं जो अलग अलग योनियों में प्राप्त हो पहुँच गए हैं और उन्हें कैसे कैसे तृप्त किया जा सकता है। तो आप इसका पालन कीजिए, अपने पितरों को तृप्त कीजिए और पितर तृप्त होके फिर आपको प्रसन्न करेंगे और परलोक में भी आपका आपकी गति अच्छी होगी, परलोक में सुख मिलेगा। धन्यवाद। जय श्री हरि।